हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल nainschool पर हार्दिक स्वागत है। अपने इस वीडियो में तीन महत्वपूर्ण लेटर आप सभी के साथ शेयर करने वाला हूं। एक है Notional इंक्रीमेंट से जुड़ा हुआ, और एक है War Injury Pension से लेकर, और एक है Widow डॉटर को फैमिली pension को लेकर। तीनों ही लेटर बहुत महत्वपूर्ण हैं, आप सभी को ये तीनों ही लेटर्स जरूर देखने चाहिए और समझने चाहिए। Notional increment पर रिकॉर्ड का लेटर, सुप्रीम कोर्ट और कैग के आदेश का दिया हवाला। War Injury Pension नहीं मिल रही थी पेंशनर को, केवल कह सकते हैं कि नॉर्मल डिसेबिलिटी एलिमेंट मिल रहा था। उसके लिए क्या-क्या कार्रवाई की और कितना अम्बे की मेहनत करनी पड़ी, उसके बाद जाके उनको मिला न्याय। और Widow बेटी को फैमिली pension नहीं मिलेगी अगर, क्या है कंडीशन, 2017 का कौन सा वो आदेश है जिसके आधार पर Widow बेटी को फैमिली pension नहीं दी जा रही है। सारे ही आदेश आपको जज कॉपी के साथ दिखाऊंगा ताकि आप समझ सकें कि वास्तविकता है क्या। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। सबसे पहले देखिए रिकॉर्ड की तरफ से, द रिकॉर्ड सिग्नल्स की तरफ से ये लेटर आता है, grant of notional increment to the central government employees retiring from service on 30 June and 31 December. देखिए अगर हम बात करें छठे वेतन आयोग तक, छठे वेतन आयोग में जो था जुलाई, केवल 1 जुलाई को इंक्रीमेंट दिया जाता था, तो जो 30 जून को रिटायर हो गया उसको इंक्रीमेंट नहीं मिल पाता था। लेकिन सातवें वेतन आयोग में देखिए ये कंडीशंस साल में मिलेगा एक ही बार, लेकिन डेट्स को जो है फ्लेक्सिबल कर दिया गया, या तो आप 1 जुलाई को ले लें या 1 जनवरी को ले लें। तो ऐसी कंडीशन में आप अगर जिस दिन आपको इंक्रीमेंट मिलना था उससे एक दिन पहले रिटायर हो रहे हैं, आपको Notional increment का फायदा दिया जाना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट भी है जो यहाँ पर देखिए दिखाया गया है। तो यहाँ पर देखिए पेंशनर ने ग्रीवेंस डाली, तो ग्रीवेंस में जो रिप्लाई आया वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। देखिए इन्होंने यहाँ पर जो है ये रिकॉर्ड्स है, इसने पी ओ आर जो है उसको बोला, उन्होंने क्या लिखा, it is intimated that honourable Supreme Court has ordered allowed for grant of one annual increment to all retired personnel retiring on thirtieth June और thirty first December, which they earned on the last day of their service for rendering 1 year qualifying service preceding 1 year of date of retirement. यानी आपने रिटायरमेंट से पहले पूरी एक साल की सर्विस कर ली है और जिसका आपको एक एक्स्ट्रा इंक्रीमेंट दिया जाना चाहिए। ये तो सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है, वो भी मैं आपको आगे दिखाऊंगा। फिर दूसरा इन्होंने कैग के आदेश का हवाला दिया। कैग का एक लेटर था 18 जनवरी 24 का, जिसमें उन्होंने बोला है देखिए कि 3 साल के लिए दिया जाना चाहिए। ये भी मैं आपको दिखाऊंगा। इन In view of the above, it is requested to confirm of the above mentioned policy is being implemented or decision awaited as the office is now receiving petition given reference to the IBID letter of the CAG. देखिए यहाँ पर दो लेटर हैं, दोनों ही मैं आपको दिखाऊंगा, सुप्रीम कोर्ट का आदेश भी और कैग का। इन्होंने पूछा है कि क्या ऐसी कोई पॉलिसी आई है। देखिए सरकार ने अभी तक इस पर कोई भी पॉलिसी, कोई भी लेटर जारी नहीं किया है। जब लास्ट टाइम जून 2023 में सरकार से पूछा गया था तो उन्होंने कहा था कि देखिए हम डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर से बात कर रहे हैं और जैसा भी क्लियर होगा हम आपको बता देंगे। देखिए ये है सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट, जहां पर उन्होंने साफ-साफ बताया कि देखिए जो वन Notional इंक्रीमेंट है वो उनका फ़ायदा दिया जाना चाहिए। और उससे पहले देखिए हाई कोर्ट में बहुत सारे जजमेंट्स हैं, फिर कर्नाटक हाई कोर्ट के जजमेंट को सुप्रीम कोर्ट में यहाँ पर चैलेंज किया गया। सुप्रीम कोर्ट ने भी देखिए वही जजमेंट माना कि देखिए पेंशनर को वन Notional इंक्रीमेंट का फ़ायदा दिया जाना चाहिए। और ये देखिए जजमेंट है 13 अप्रैल 2023 का, जस्टिस एम आर शाह और justice C V Ravi Kumar, C T Ravi Kumar sorry. उसके बाद में देखिए 18 जनवरी 2024 को कैग का ये आदेश आता है और उसमें साफ-साफ ये मेंशन किया गया था कि देखिए ग्रांट ऑफ Notional इंक्रीमेंट किस किस को दिया जाना चाहिए। और यहाँ पर देखिए इन्होंने ये भी बोला, however the said benefit shall be granted only to those officials who have retired on और who will be retiring from service after the order of the honourable Supreme Court. यानी 2023 अप्रैल के बाद जो रिटायर हो उसका ही केवल इसका बेनिफिट दिया जाना चाहिए। तो देखिए ये जो दोनों लेटर थे, इन दोनों लेटर का हवाला दिया गया था उस लेटर में, और रिकॉर्ड ने कहा कि हम इस पे क्या करें। तो ये देखिए जो अभी तक जानकारी है, डीओपीटी की तरफ से, एमओपीपीजी की तरफ से कोई भी आदेश अभी तक नहीं आया है। केवल मंत्रालयों में आपस में बातचीत चल रही है और हो सकता है कि देखिए बहुत ही जल्द इस पर कोई आदेश भी आ जाए, लेकिन अभी तक ये आदेश जो है अवेटेड है। अब चलते हैं दूसरी बड़ी जानकारी की तरफ। देखिए ये पेंशनर हैं, इनका जो सर्विस एलिमेंट है इक्कीस सात सौ बयासी और डिसेबिलिटी एलिमेंट 6535 मिल रहा है। लेकिन देखिए इनको जो है वार इंजरी एलिमेंट मिलना चाहिए था, क्योंकि ऑपरेशन पवन के दौरान इनके पैर में बुलेट लगी थी, जिसकी वजह से ये इनकी मेडिकल रिपोर्ट्स वगैरह सारे मैंने डॉक्यूमेंट्स सबमिट कर दिए थे। और दो बार देखिए मैंने यहाँ पर इनकी ग्रीवेंस डाली, दोनों बार जो रिप्लाई क्या आता है, both times reply sent to me for other person named. जो इनका नाम था दयानंद, वही नाम देखिए इनके पास आता है, लेकिन ये हवलदार थे और वो आता है रिक्रूट हवलदार का, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। यहाँ पर इन्होंने बताया कि देखिए रिक्रूट एक्स रिक्रूट हवलदार जो है नहीं है, एक्स रिक्रूट दयानंद है, जबकि इनकी ऑफिशियल रैंक दयानंद हवलदार थी। तो इसका मतलब यहाँ पर देखिए क्या गलती है कि, और सर्विस नंबर भी अलग है, सब कुछ अलग है, लेकिन उनके पास दयानंद नाम गया, उन्होंने उठा के भेज दिया कि देखिए ये बार-बार हमें तंग कर रहे हैं और इनको pension नहीं मिल सकती क्योंकि 15 साल सर्विस नहीं की है इन्होंने, और ये सारी कंडीशन लगा के इन्होंने लेटर भेज दिया। हमने फिर अपील भी की और तीसरी बार ग्रीवेंस भी डाला। उसके बाद में देखिए 28 मई 2024 को इनके पास ये लेटर आता है, publication of DO part two order regarding battle casualty and grant of war injury element. देखिए बहुत बड़ी बात है और बहुत महत्वपूर्ण ये लेटर है। तीन बार अपील किया, ग्रीवेंस डाला, तीनों बार रिप्लाई आता है कि आप देखिए हमें तंग कर रहे हैं और देखिए इनको नहीं मिलना कुछ भी क्योंकि ये रिक्रूट के रूप में रिटायर हुए थे, लेकिन ये हवलदार हैं, इनका सब कुछ। फिर हमने बहुत हार्ड लैंग्वेज में यूज़ किया और साफ-साफ बताया कि देखिए आपको रिप्लाई देना है या फिर हम आरटीआई डालें, क्योंकि हम अपना सर्विस नंबर भेज रहे हैं, नाम भेज रहे हैं, रैंक भेज रहे हैं, पीपीओ अटैच करके भेज रहे हैं, मेडिकल डॉक्यूमेंट भेज रहे हैं और आप उधर से जस्ट एक रिप्लाई भेज दे रहे हैं कि देखिए ये जो है एक्स रिक्रूट थे। आप नाम चेक कीजिए, सर्विस नंबर चेक कीजिए, पूरी चीज़ें चेक कीजिए, उसके बाद में अपना, तो उसके बाद देखिए रिप्लाई आता है कि आपका पार्ट टू ऑर्डर बन चुका है जो पहले ही था, और इसलिए आपको वार इंजरी एलिमेंट नहीं मिल रहा था क्योंकि without battle casualty certificate claim for war injury element, यानी आपके पास बैटल कैजुअल्टी सर्टिफिकेट नहीं था, इस वजह से देखिए उनके पास उसके बाद में बैटल कैजुअल्टी सर्टिफिकेट भी देखिए इनका है जो ऑलरेडी देखिए इनको पुराना है, लेकिन अब कंडीशन में जो है इनको बैटल कैजुअल्टी सर्टिफिकेट भी मिल चुका है, पार्ट टू ऑर्डर भी इनका हो चुका है और अब जाके इनको जो है वार इंजरी एलिमेंट जो है दिया जाएगा। The NCO is presently getting normal disability pension instead of war injury pension. तो अपोज जो मिनिस्ट्री ऑफ defence है उनका IHQ are therefore requested to issue battle casualty certificate to the above mentioned NCO at the earliest to facilitate the office to process war injury element या war injury pension claim of the pensioner. अब उनको War Injury Pension दी जाएगी। तो देखिए बहुत 6-7 महीने से ज़्यादा हमको लड़ना पड़ा और ये मेरे बहुत कह सकते हैं पुराने व्यूअर्स हैं, पुराने दर्शक हैं और कई बार हमने इनके केस को लेकर देखिए आरटीआई तक भी डालने की कोशिश की है, लेकिन फाइनली इनको देखिए न्याय मिल चुका है और वो भी ग्रीवेंस और अपील के माध्यम से ही। अब चलते हैं, देखिए एक ये लेटर है, ये है directorate of air veterans air headquarter की तरफ से family pension to widow daughter, एक एक्स वारंट ऑफिसर साहब थे, उनकी डॉटर को फैमिली pension के लिए उन्होंने अपील की थी, देखिए हमें फैमिली pension मिलनी चाहिए। तो इन्होंने देखिए सारी चीज़ें यहाँ पर सब मेंशन की हैं कि एज पर सर्विस रिकॉर्ड जब above mention late air veteran was enrolled 1943 में एनरोल्ड हुए थे, 73 में रिटायर हुए थे और 1985 में उनकी डेथ हो जाती है। उनकी वाइफ की डेथ जो है 1969 में हो जाती है, यानी उनके सर्विस में रहते हुए। उसके बाद में death of husband of air veterans daughter, जो इनकी बेटी थी, उनके हस्बैंड की डेथ होती है 2020 में। फिर उन्होंने अपना केस किया कि देखिए हमें डिसेबिलिटी pension, वो सॉरी फैमिली pension दी जानी चाहिए क्योंकि Widow डॉटर को फैमिली pension दी जाती है। तो यहाँ पर देखिए जो रिप्लाई दिया है डीआईएवी ने, उन्होंने रिप्लाई दिया है government of India ministry of defence letter number 2017 का है, उसमें साफ-साफ बताया गया है Only those children who are dependent and meet other conditions of eligibility for family pension at the time of death of the government servant or his her spouse, या तो फैमिली पेंशनर या सॉरी या तो पेंशनर या उनके स्पाउस की डेथ, जो भी later, whichever is later, are eligible for family pension, उनको फैमिली pension दी जाएगी। From the details as mentioned above, जो जो वह ए बी सी लिखा गया है ऊपर, इसमें पता चल रहा है कि देखिए जो एयर वेटरन्स हैं, लेट एयर वेटरन्स की daughter claimant was not dependent upon her father, वो अपने फादर पर डिपेंडेंट नहीं थी after her marriage during his life time till death 1985, जब तक उनके पापा की डेथ हुई और जब उनकी मैरिज हुई उसके बाद में यानी उन, उन पर वो डिपेंडेंट नहीं थी। Thus she is not be eligible for family pension after death of her sim of her father, अपने फादर की डेथ के बाद उनको फैमिली pension नहीं दी जा सकती है simply because she has become widow post 39 years of father's death, क्योंकि अपने पिता की उनतालीस साल डेथ के उनतालीस साल बाद ये Widow हुई है, तो ऐसी कंडीशन में केवल Widow होने से ही इनको फैमिली pension नहीं दिया सकती है, इसके लिए इनको फैमिली pension मना कर दिया गया। ये है देखिए 17/11/2017 का वो लेटर ministry of defence DESW का, जिसमें उन्होंने सारी कंडीशंस बताई हैं। देखिए इस लेटर का पैराग्राफ नंबर 2 बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पहली तीन लाइंस में कुछ लेटर्स का हवाला दिया है और फिर उन्होंने बताया है family pension is payable to the children as they are considered to be dependent on the government servant या पेंशनर और हिज और हर स्पाउस। यानी फैमिली pension उन बच्चों को दी जाएगी जिन बच्चों को डिपेंडेंट समझा जाएगा गवर्नमेंट सर्वेंट के ऊपर या उनकी स्पाउस के ऊपर। A child who is not earning equal to the more than sum of minimum family pension and dearness relief, यानी जो फैमिली pension है मिनिमम और डियरनेस रिलीफ उन दोनों को जोड़ दो, अगर उससे कम वो कमा रहे हैं तो ऐसी स्थिति में उनको डिपेंडेंट समझा जाएगा। Therefore only those children who are dependent. अब देखिए यहां पर बताया गया है केवल वही बच्चे जो डिपेंडेंट हैं और ये कंडीशंस फुलफिल करते हैं, कब? At the time of death of the government servant, या तो गवर्नमेंट सर्वेंट की डेथ के समय या उनकी स्पाउस की डेथ के समय, जो भी बाद में हो। तो जो हमने आज केस देखा उसमें देखिए डेथ जो सर्वेंट की है वो बाद में होती है। Are eligible for family pension, उनको ही फैमिली pension दी जाएगी। और इन्हीं तीन लाइनों से उठाकर उन्होंने वो जजमेंट दिया है, उन्होंने वो बताया है कि देखिए ये कंडीशन फुलफिल नहीं कर रहे हैं। Thus she is not be eligible for family pension after death of her father simply because she has become widow post 39 years of her father's डेथ। और यहाँ पर इन्होंने देखिए तीनों चीज़ें मेंशन कर दी हैं कि किस दिन उनकी डेथ होती है, किस दिन उनकी जो वाइफ की डेथ होती है और किस दिन उनकी बेटी के हस्बैंड की डेथ होती है। तो ऐसी कंडीशन में उनको यहाँ पर देखिए निगलेक्ट कर दिया गया, उनके केस को रिजेक्ट कर दिया गया। अगर आप ये चाहें तो देखिए एएफटी जा सकती हैं, अच्छे से एडवोकेट से बात कर सकती हैं और आगे की तरह अपनी ढूंढ सकती हैं। लेकिन अभी तक यही है कि देखिए उनका जो केस था उसको रिजेक्ट कर दिया गया। आपकी इसके बारे में क्या राय है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फिर मिलेंगे आपसे। जय हिंद, जय भारत।